हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Dineshwar Maharaj आप सबका स्वागत करता हूं। जैसे आप सब जानते हैं कि जो आज के तारीख में इंसान को इजी लगता है वही करता है, वो चाहे जॉब से रिलेटेड हो या किसी भी कार्य क्षेत्र से रिलेटेड हो, वो वही करता है। परंतु इसमें जो शॉर्टकट ढूंढते हैं वहीं पे गलती कर बैठते हैं। जैसे मैं आप सबको बताऊंगा कि आप लोग हमेशा कुछ ना कुछ मुझसे मांगते हैं कि भाई, हालांकि यहां तक मुझे फोन के ऊपर धमकियां आता, धमकियों से मैं डरने वाला तो नहीं हूं, मैं तो किसी के बाप से नहीं डरता। कोई इजी टोटका बताइए, वशीकरण का या मारण का या शत्रु नाश का या धन के लिए कुछ ना कुछ आप लोग टोटका मांगते हो। परंतु मैं आप सबको एक ही बात बताऊंगा, टोटका जो होता है वो टोटका होता है। अगर आप सिद्धियों के तरीके से चलते हो तो सब कुछ सफल है, अन्यथा व्यर्थ है। लाइफ में अपने जो भी कार्य करें, जैसा भी करें, तो उस पर भरोसा करें कि हमें करना क्या है और करना है तो पूरा भरोसा और पूरी यकीन उसके ऊपर लगा दें कि हम कुछ अच्छा कार्य करेंगे। अगर आप लोग ऐसा नहीं कर सकते तो फिर भाई उसमें Dineshwar Maharaj तो क्या, दुनिया का कोई भी महाराज आप सबको उपदेश नहीं दे सकता। ठीक है, पहली बात तो हमेशा आप ध्यान में रखना, माता पिता का सेवा, भाई बहनों की इज्जत और उनका सम्मान हमेशा आप करते रहें। अगर ये आपने काम कर लिया तो समझ लेना हर एक कार्य क्षेत्र में आप सफल रहोगे। अगर आपने माँ बाप का दिल दुखा दिया, भाई बहनों का दिल दुखा दिया, तो आप किसी भी कार्य क्षेत्र में सफल नहीं रहेंगे। इसे आप गांठ मार लेना। जैसे आप मुझे देख लो, आप सबको भी पता है कि मैं जो आज कार्य करता हूं, जो कर रहा हूं, वो सबको दिखता है। चमत्कार को नमस्कार करते हैं लोग। तो मेरे पास, मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं था कि मैं इतना बड़ा काम कर जाऊंगा या करूंगा, ये मेरे माइंड और मेरे दिमाग में नहीं था। लेकिन जो कार्य माता ने सौंप दिया है, भैरव जी ने सौंप दिया है, बजरंग बली ने सौंप दिया, मेरी सर्वाधिक शक्तियों ने सौंप दिया है, उसे तो करना ही पड़ेगा। अगर हम उसे ना करें तो हमसे बड़ा गद्दार कोई नहीं है। लोग सोशल साइडों पे मेरे खिलाफ कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं, मुझे बदनाम करने के लिए कुछ ना कुछ साजिश करते रहते हैं, परंतु मिलता क्या है लास्ट में? अब मैं बोलूं कि घंटा मिलता है तो फिर मजा खत्म हो जाएगा, क्योंकि जो बदनाम करने की कोशिश करते हैं वो खुद बदनाम हो जाते हैं।
उनको दंड भी मिलता है, ऐसा नहीं है, उनको दंड भी मिलता है और दंड हम देने वाले नहीं होते। दंड वही देता है जो सृष्टि का करता धरता है, वही दंड देता है, वही तोड़ देता है उसे। आज कुछ भी है, माता रानी का आशीर्वाद है, भैरव जी का आशीर्वाद है, महादेव का आशीर्वाद है। मैं जो कुछ भी करता हूं डंके के चोट पे करता हूं। हालांकि यहां तक मुझे फोन के ऊपर धमकियां आता, धमकियों से मैं डरने वाला तो नहीं हूं, मैं तो किसी के बाप से नहीं डरता। कमेंट में, फोन पे धमकियां तो बच्चे भी दे देते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं ना, वो भी धमकियां दे देते हैं। दम हो सामने आके धमकियां दें तो मजा आता है उसमें। देखो, हमेशा इंसान को सोचना चाहिए कि धमकियां देना और धमकियां लेना ये गलत चीज होती है। मेरे ऊपर हानि होगा तो दो सौ टका, दो सौ परसेंट आप ध्यान में रखना, भैरव जी हमेशा उसे दंड देंगे और देते रहेंगे, और मैं हमेशा आपके सामने ऐसे ही बना रहूंगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, खास तौर पे बात करनी थी इसी तरीके से, थोड़ा सा मैं सोचा कि कुछ मोटिवेट करूं मैं आप सबको, यही सब बताना था आप सबको। और इसमें यह नहीं कहूंगा वीडियो पसंद आया तो आप शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। वीडियो आपके ऊपर है, वीडियो आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, नहीं देखना चाहते कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे, ठीक है। अभी फिलहाल मैं इंडिया में ही हूँ, अभी मेरा कनाडा जाने की तैयारी हो रही है, कनाडा में जा रहा हूँ। जब जाऊंगा तो वो सब आपको पता चल जाएगा। उसके बाद मेरा मॉरिशस जाना है, तो मॉरिशस में जो जाना है मुझे इसलिए जाना है कि वहां पे एक काली माता का मंदिर मुझे दान किया गया है, तो वहां पे भी जाकर मुझे मेरा कार्य करना है। उसके बाद मैं आप सबके समक्ष हूं, आपके बीच में हूं, जैसा भी हूं आपका हूं, अपने भाई बहनों का हूं, बंधु का हूं, दोस्तों का हूं, ठीक है। जय माता दी, जय भैरव।